तो दोस्तों ICC T20 World Cup 2024 का आज सैंतीसवां, अड़तीसवां और उनतालीसवां मुकाबला खेला गया। सैंतीसवें मुकाबले में बांग्लादेश ने नेपाल को 21 रन से हराया, जबकि अड़तीसवें मुकाबले में श्रीलंका ने नीदरलैंड को तिरासी रनों से हराकर Points Table में काफी बड़ी बढ़त बना ली है। तो वहीं उनतालीसवें मुकाबले में न्यूजीलैंड ने पपुआ न्यूगिनिया को हराकर Points Table में कई बड़े बदलाव कर दिए। तो ऐसे में Points Table में कौन सी टीम कितने पॉइंट के साथ किस स्थान पर है और किस टीम को सुपर एट में क्वालिफाई करने के लिए यहां से अब कितने मैच और जीतने होंगे और कौन-कौन सी वो टीम है जो सुपर एट में क्वालिफाई। तो ही इंडिया अपना अगला मुकाबला कौन सी तारीख को किस टीम के खिलाफ खेलने वाली है, इस वीडियो में आपको सारी जानकारी मिलने वाली है। तो दोस्तों वीडियो रहने वाली है काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। वैसे दोस्तों क्रिकेट से जुड़ी हर छोटी बड़ी नई अपडेट सबसे पहले पाने के लिए आप हमारा टेलीग्राम चैनल जो है ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आइए चलो जो है वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम शुरुआत करते हैं ग्रुप ए के Points Table से। तो उनतालीस मैचों के बाद ग्रुप ए के Points Table में सबसे आखिरी स्थान पर है आयरलैंड। ये टीम जो है पांचवें स्थान पर बनी हुई। इस टीम ने अब तक चार मैच खेले और इन चार मैचों में से तीन मैच में हार मिली, वहीं एक मैच बारिश के चलते रद्द हुआ। आयरलैंड के पास टोटल एक पॉइंट है, net run rate minus zero point five nine four है और ये team officially T twenty world cup 2024 से बाहर हो चुकी है। Points Table में चौथे स्थान पर है कनाडा, जो अब तक चार मैच खेले और इन चार मैचों में से सिर्फ एक मैच में जीत हासिल की, दो मैचों में हार मिली तो वहीं एक मैच बारिश के चलते रद्द हुआ। कनाडा के पास टोटल तीन पॉइंट है, net run rate minus zero point four nine three है और ये team officially T twenty world cup 2024 से बाहर हो चुकी है। Points Table में तीसरे स्थान पर है पाकिस्तान। बाबर आजम की कप्तानी वाली टीम पाकिस्तान जो अब तक चार मैच खेली है और इन चार मैचों में से दो मैच में जीत हासिल की है, दो मैचों में हार का सामना करना पड़ा है पाकिस्तान को। पाकिस्तान के पास टोटल चार पॉइंट है, net run rate plus zero point two nine four है। Pakistan T twenty world cup 2024 से ऑफिशियली बाहर हो गई है। इस टीम के पास अब कोई भी चांस नहीं है सुपर एट में क्वालिफाई करने के। वहीं Points Table में दूसरे स्थान पर है यूएसए। ग्रुप ए के Points Table में दूसरे स्थान पर यूएसए जो अब तक चार मैच खेली है और इन चार मैचों में से दो मैच में जीत दर्ज की है, एक मैच में हार का सामना करना पड़ा तो एक मैच बारिश के चलते रद्द हुआ। यूएसए के पास टोटल पांच पॉइंट है, net run rate plus zero point one two seven है। ये टीम ऑफिशियली सुपर एट में क्वालिफाई कर लिए। वहीं ग्रुप ए के Points Table में पहले स्थान पर है रोहित शर्मा की कप्तानी वाली टीम इंडिया।
इंडिया जो अब तक चार मैच खेले और इन चार मैचों में से तीन मैच में जीत हासिल की है, जबकि एक मैच बारिश के चलते रद्द हुआ। इंडिया के पास टोटल सात पॉइंट है, net run rate plus one point one three seven और ये टीम ऑफिशियली सुपर एट में क्वालिफाई कर ली है। वहीं ये टीम अपना अगला मुकाबला सुपर एट का अफगानिस्तान के खिलाफ 20 जून को खेलने वाली है। और अब बात करते हैं ग्रुप बी के Points Table की, तो सबसे आखिरी स्थान पर है ओमान, जो अब तक चार मैच खेले और चार के चारों मैच में इस टीम को हार का सामना करना पड़ा। ओमान के पास टोटल जीरो पॉइंट है, net run rate minus three point zero six two है और ये team officially ICC T twenty world cup 2024 से बाहर हो गई है। वहीं ग्रुप बी के Points Table में जो टीम चौथे स्थान पर है वो है नमीबिया, जो अब तक चार मैच खेली है और इन चार मैचों में से नमीबिया को एक मैच में जीत मिली है, तीन मैचों में हार का सामना करना पड़ा है। नमीबिया के पास टोटल दो पॉइंट है, net run rate minus two point five two nine है, जो कि काफी खराब है। Namibia T twenty world cup 2024 से बाहर हो चुके इस टीम के पास कोई भी चांस नहीं है सुपर एट में क्वालिफाई करने के। तीसरे स्थान पर है स्कॉटलैंड, जो अब तक चार मैच खेले और इन चार मैचों में से दो मैच में जीत हासिल किए, एक मैच में हार मिले तो एक मैच बारिश के चलते रद्द हुआ। स्कॉटलैंड के पास टोटल पांच पॉइंट है, net run rate plus one point two five five और ये team T twenty world cup 2024 से ऑफिशियली बाहर हो चुकी है। सुपर एट में क्वालिफाई करने के अब कोई भी चांस नहीं है इस टीम के। वहीं ग्रुप बी के Points Table में दूसरे स्थान पर है जॉस बटलर की कप्तानी वाली टीम इंग्लैंड, जो अब तक चार मैच खेले और इन चार मैचों में से दो मैच में जीत हासिल किए, एक मैच में हार मिली तो एक मैच बारिश के चलते रद्द हुआ। इंग्लैंड के पास से टोटल पांच पॉइंट है, लेकिन नेट रन रेट जो स्कॉटलैंड से काफी बेहतर प्लस थ्री पॉइंट सिक्स one one है। England ICC T twenty world cup 2024 के सुपर एट में ऑफिशियली क्वालिफाई कर लिया। वहीं ग्रुप बी के Points Table में पहले स्थान पर बनी हुई है मिचेल मार्श की कप्तानी वाली टीम ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया जो अब तक चार मैच खेली और चार के चारों मैच में इस टीम ने जबरदस्त जीत दर्ज की है। ऑस्ट्रेलिया के पास टोटल आठ पॉइंट है, नेट रन रेट जो है plus two point seven nine one है, जो कि काफी बेहतर है। ऑस्ट्रेलिया T twenty world cup 2024 के सुपर एट में अपनी जगह पक्की कर चुकी है। ये टीम ऑफिशियली सुपर एट में क्वालिफाई करते हैं ग्रुप सी के Points Table की, तो ग्रुप सी के Points Table में पांचवें स्थान पर है आज का मैच हारने वाली team Papua New Guinea. Papua New Guinea को आज के मैच में न्यूजीलैंड ने हरा दिया। पपुआ न्यूगिनिया जो अब तक चार मैच खेली और चार के चारों मैच में हार का सामना करना पड़ा है। पपुआ न्यूगिनिया के पास टोटल जीरो पॉइंट है। वहीं इस टीम का जो नेट रन रेट है माइनस में काफी खराब और ये team T twenty world cup 2024 से ऑफिशियली बाहर हो गई है। Points Table में चौथे स्थान पर है उगांडा, जो अब तक चार मैच खेले और इन चार मैचों में से सिर्फ एक मैच में जीत हासिल किया, तीन मैचों में हार मिले। उगांडा के पास टोटल दो पॉइंट है, net run rate minus four point five one zero है, जो कि बेहद खराब है और Uganda ICC T twenty world cup 2024 से ऑफिशियली बाहर हो चुकी है। टेबल में तीसरे स्थान पर है आज का मैच जीतने वाली टीम न्यूजीलैंड। केन विलियमसन की कप्तानी वाली टीम न्यूजीलैंड ने आज के मैच में पपुआ न्यूगिनिया को हरा दी। न्यूजीलैंड जो अब तक चार मैच खेले और इन चार मैचों में से दो मैच में जीत दर्ज की है, दो मैचों में हार का सामना करना पड़ा है न्यूजीलैंड को। न्यूजीलैंड के पास टोटल चार पॉइंट है। वहीं इस टीम का जो नेट रन रेट है थोड़ा बेहतरीन है और New Zealand ICC T twenty world cup 2024 से ऑफिशियली बाहर हो चुकी है। इस टीम के पास कोई भी चांस नहीं है सुपर एट में क्वालिफाई करने के। वैसे T20World Cup 2024 में ये टीम सेमीफाइनल में पहुंची थी, जबकि Points Table में ग्रुप सी के दूसरे स्थान पर है वेस्ट इंडीज। वेस्ट इंडीज जो अब तक तीन मैच खेले और तीन के तीनों मैच में इस टीम ने काफी बेहतरीन जीत हासिल की है। वेस्ट इंडीज के पास टोटल छह पॉइंट है, नेट रन रेट जो इस टीम का प्लस में plus two point five nine six है, जो कि काफी बेहतर है। और West Indies T20World Cup 2024 के सुपर एट में ऑफिशियली अपनी जगह पक्की कर चुकी है। वैसे इस टीम को एक मैच और खेला और वो मैच अफगानिस्तान के खिलाफ खेला जाएगा। ग्रुप सी के Points Table में पहले स्थान पर है अफगानिस्तान, जो अब तक तीन मैच खेले और इन तीन के तीनों मैच में इस टीम ने जीत हासिल कर ली है। अफगानिस्तान के पास टोटल छह पॉइंट है, net run rate plus four point two three zero, जो कि काफी ज्यादा बेहतरीन है और ये टीम ऑफिशियली सुपर एट में क्वालिफाई कर चुकी है। अभी अफगानिस्तान को एक मैच और खेला और वो मैच वेस्ट इंडीज के खिलाफ खेला जाएगा। वहीं अब बात करते हैं ग्रुप डी के Points Table की, तो ग्रुप डी के Points Table में सबसे आखिरी स्थान पर जो टीम है वो है आज का मैच हारने वाली टीम नेपाल। नेपाल को आज के मैच में बांग्लादेश ने हरा दिया। नेपाल जो अब तक चार मैच खेले और इन चार मैचों में से तीन मैच में हार मिली है, वहीं एक मैच बारिश के चलते रद्द हुआ। नेपाल के पास टोटल एक पॉइंट है, नेट रन रेट जो इस टीम का minus zero point five four two है और ये team officially T20World Cup 2024 से बाहर हो चुकी है। जबकि Points Table में चौथे स्थान पर है आज का मैच हारने वाली टीम नीदरलैंड। नीदरलैंड को आज के मैच में श्रीलंका ने हरा दिया। नीदरलैंड जो अब तक चार मैच खेले और इन चार मैचों में से एक मैच में जीती है, तीन मैचों में हार मिली है। तो वहीं नीदरलैंड के पास टोटल दो पॉइंट है, net run rate minus one point three five eight है और ये team officially T20World Cup 2024 से बाहर हो चुकी है। Points Table में तीसरे स्थान पर पहुंच चुकी है आज का मैच जीतने वाली टीम श्रीलंका। वेनिंदु हसरंगा की कप्तानी वाली टीम श्रीलंका ने आज के मैच में नीदरलैंड को हरा दी। श्रीलंका जो अब तक चार मैच खेले और इन चार मैचों में से एक मैच में जीत दर्ज की है, दो मैचों में हार मिले तो वहीं एक मैच बारिश के चलते रद्द हुआ। श्रीलंका के पास टोटल तीन पॉइंट है, नेट रन रेट जो इस टीम का plus zero point eight six three है, जो कि काफी बेहतरीन हो चुका है और ये team officially T20World Cup 2024 से बाहर हो गई है। जबकि ग्रुप डी के Points Table में दूसरे स्थान पर है आज का मैच जीतने वाली टीम बांग्लादेश। बांग्लादेश ने आज के मैच में नेपाल को हरा दी। बांग्लादेश जो अब तक चार मैच खेली और इन चार मैचों में से तीन मैच में जीत हासिल किए, एक मैच में हार का सामना करना पड़ा है। बांग्लादेश के पास टोटल छह पॉइंट है, net run rate plus zero point six one six है, जो कि काफी बेहतर है और Bangladesh ICC T20World Cup 2024 के सुपर एट में ऑफिशियली क्वालिफाई कर लिए।
जबकि ग्रुप डी के Points Table में पहले स्थान पर है साउथ अफ्रीका। साउथ अफ्रीका जो अब तक चार मैच खेले और चार के चारों मैच में इस टीम ने काफी बेहतरीन जीत हासिल कर ली है। साउथ अफ्रीका के पास टोटल आठ पॉइंट है, नेट रन रेट जो है plus zero point four seven zero जो कि काफी बेहतर है। और South Africa officially T twenty World Cup 2024 के सुपर एट में अपनी जगह पक्की कर चुकी है। तो दोस्तों ये रहा T20 World Cup 2024 का नया Points Table जो कि उनतालीसवें मैच के बाद का है। तो दोस्तों आपको क्या लगता है T20 World Cup 2024 में कौन कौन सी वो चार टीमें रहेंगे जो सेमीफाइनल में पहुंचेंगी, कमेंट करके आप हमें जरूर बताएं। दोस्तों इस वीडियो में अगर आप वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.